हेलो फ्रेंड्स आर्ती किरियेशन में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज हम ये टू कलर में राकी बनाना सीखेंगे ये देखिए ये बहुत ही जल्दी और असानी से बनने वाली राकी है और दिखने में बहुत ही खुब सॉरत है, ये देखिए आप चाहें तो ये 2 कलर में इस तरह से बना सकते हैं ये 2 कलर में जो मैंने राकी बनाई है ये मैंने इमब्रॉयड्री फ्रोस जो है फोली है 2 कलर में और 12 नमबर 5.6 mm का करोशिया हुक लिया है यह देखे यह इसमें मैंने दो कलर की बनाई है और एक देखे यह मैंने सिंगल कलर में बनाई है यह देखे इस तरह का थ्रेड ली है यह जो है यह पर्स थ्रेड है बहुत ही पतला जो थ्रेड आता है इसका यह इस तरह से यह उसमें बनाई है और यह भी बहुत ही प्यारी ल डिजाइन है पर सब में तीनों में मैंने थ्रेड अलग लग लिया है यह देखिए यह इसमें जो बनाया है यह मैंने जरी थ्रेड लिया है सिल्वर यह देखिए सिल्वर जरी थ्रेड है जो मैंने लिया है और इसमें मैंने एक ही राउंड बनाया है यह देखिए आप कमेंट करके बताइए कि आपको इन तीनों में से कौन सी ज़्यादा पसंद आई तो अब ही मैं अब यहाँ पर ये वाली बना कर दिखाऊंगी कि ये कैसे बनाएंगे ये देखिए इस तरह से कोई पोटा करोशिया या कोई पैन ले लेंगे और इसमें इस तरह से दस बार राउंड राउंड करेंगे और इसको इस तरह से निकाल लेंगे और ये बीच में से इस तरह लेके ये एक दो तीन चार चार चेन बनाएंगे नेक्स्ट डबल क्रोशे बनाएंगे ये जो चार चेन है तीन चेन तो हमारा डबल क्रोशिया और एक चेन बीच में तो इस तरह से देखे एक चेन लेंगे और एक डबल क्रोशिय बनाएंगे यहां पर हमने 9 डबल क्रोश्य बनाना है थ्री चेंज जो हुई एक डबल क्रोश्य तो उसको मिलाके 10 डबल क्रोश्य हो जाएंगे यह दिखे राउंड कम्प्लीट करेंगे एक चेन लेकर थर्ड चेन में स्लिप स्टिच करेंगे उसके बाद एक चेन लेकर इसी में हम एक सिंगल क्रोश्य बनाएंगे और तीन चेन लेंगे तीन लेने के बाद यह जो दो स्टिच है इसमें हम स्लिप स्टिच करेंगे यहां पर पिकॉट बनाएंगे यह देखिए जो फ्रंट लूप है इसमें हम काम करेंगे यह जो बैक लूप है इसको छोड़ देंगे फ्रंट लूप जो है यह वाला इसमें हम सिंगल क्रोश्य बनाएंगे देखो यह सिंगल क्रोश्य बनाया और तीन चेन बनाकर पिकॉड बनाएंगे यह इस दो लूप में डालके स्लिप स्टिच करेंगे सब में सब चेन में एक-एक सिंगल क्रोशिय करेंगे और तीन चेन बनाकर पिकॉट बनाएंगे इस तरह से यह देखे यह फ्रंट जो लूप है उसको लिया उसमें सिंगल क्रोशिय बनाया तीन चेन बनाई और उसके बाद यह इस तरह से यह हम कंप्लीट कर लेते हैं फिर आगे बताऊंगे कि क्या करना है यह देखे लास्ट में क्या करेंगे इसको इसमें स्लिप स्टिच करके यह राउंड कंप्लीट करेंगे और एक चेन बनाकर यह धागा कर देंगे क्योंकि अब हम दूसरा थ्रेड लगाएंगे दूसरे कलर का यह देखे अगर आपने छोटी बनानी है तो आप एक ही राउंड बना सकते हैं यह देखे मैंने इसमें एक ही राउंड बनाया यह वला अब हम नेक्स्ट कलर लगाएंगे नेक्स कलर देखिए इसमें जो ये बैक लूप है इसमें हम वर्क करेंगे और ये जो दागा है इसको साथ-साथ ही ले लेंगे ताकि ये भी स्क्योर हो जाए कि यह दिखे Thinking पर हम लूप लेगे हो नया ददागा लगाएंगे यहां पर पीछे कि यह बैक लूप में पर करेंगे यह धिखे हमने नया ददगा टेच कर लिया अब है यह पर हम चार चेन बनाएंगे इसी इसी तरह से जैसे हमने यह फर्स रौण बनाया वैसे tips जी चार चैन बनाली तीन चैन हमारा डबल क्रोशिय और एक चैन पीच में और उसके बाद यह जो स्टिच है इसके दोन एक चेन बनाएंगे और सब एक चेन और डबल क्रोशिया सब स्टीच में बनाते जाएंगे यह दिखे राउंड के एंड में है यह हम एक चेन बनाएंगे और थर्ड चेन में स्लिप स्टीच करेंगे सेम अब इस तरह से जैसे यह सेकेंड राउंड बनाया था वैसी हम यह राउंड बनाएंगे एक चेन बनाकर इसी में एक सिंगल क्रोशिया करेंगे तीन चेन बनाकर पिकॉट बनाएंगे हर चेन में फ्रंट लूप जो है उसमें हम सिंगल क्रोशिय बनाएंगे और तीन चेन बनाकर पिकॉट बनाएंगे प्रंट लूप देखें फ्रंट लूप लेंगे सिंगल क्रोशिय बनाएंगे और तीन चेन बनाकर पिकॉट बनाएंगे सेम इस तरह से यह राउंड कम्प्लीट करेंगे यह देखें राउंड के एंड में आ गए तो अब हम इसको स्लिप स्टिच से बन करेंगे और एक चेन लेकर दागा कट करेंगे यह देखें यह राकी बन गई अब इसके लिए हम डोरी बनाएंगे यह दोरी बनाने के लिए देखें हमने यह जो है डबल कर लिया थ्रेड और क्रोशिय जो है बड़े साइज का लिए क्रोशिय मैंने यहाँ पर 3.25 कर लिया तो आब इसके लिए बस चेन सीधा चेन स्टिच बनाएंगे इसमें और जितनी लेंथ हमें चाहिए उतनी लंबी डोरी बना लेंगे यह देखें डोरी बना लिए अब इसको मैं यह पीछे से ही डाल लूँगी यह देखेंगे यह पीछे से ही डाल लूँगी इसे ही मैंने यह दोरी इस तरह से डाल ली यहां पर एक मोती अटेच कर देंगे यह देखें फैबरिक ग्लू लगाके और यह उपर यह मोती लगा देंगे देखी राकी बनकर त्यार है बहुत ही जल्दी और सुन्दर बनने वाली राकी है आशा करती हूं फ्रेंट्स आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और जरूर कमेंट करके बताईएगा कि आपको इन सब में से कौन सी राकी सबसे ज़्यादा अच्छी लगी तो वीडियो देखने के लिए और अपना समय देने के लिए धन्यवाद